Welcome back everyone to our brand new episode of Watchy News, जहां हम हॉलीवुड से रिलेटेड सभी तरह की छोटी से बड़ी न्यूज़, अपडेट्स एंड र्यूमर्स के बारे में आपको बताते हैं। दोस्तों, इस वीक बहुत सारी अपकमिंग मूवीज़ और सीरीज़ की रिलीज डेट्स रिवील हुई हैं। साथ ही बहुत सारी मूवीज़ के ट्रेलर्स, फर्स्ट ऑफिशियल पोस्टर्स और साथ ही कुछ Images और बिहाइंड द सीन्स शेयर किए गए हैं, जिन सब की कुछ ना कुछ झलक आपको आगे हमारी आज की इस वीडियो में देखने मिलने वाली है। इसलिए ऑब्वियसली अगर इन अपडेट्स को मिस नहीं करना चाहते, इस वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक पूरा देखना। और हाँ दोस्तों, इन सभी अपडेट्स के साथ बहुत सी ऐसे भी अपडेट्स हैं जो हम सिर्फ अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर ही शेयर करते हैं। साथ ही अगर आपका किसी पर्टिकुलर सीरीज़ या फिर किसी मूवी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आप वो भी हमें वहाँ डीएम करके पूछ सकते हैं। हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। लेकिन उससे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। And with all that said, चलिए हमारे इस वीक की सभी अपडेट्स का सेशन शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हर बार की ही तरह इस वीडियो की भी शुरुआत करते हैं मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स से निकल कर आए सभी अपडेट्स के साथ। वेल, सबसे पहले तो हॉकाई सीरीज के फिफ्थ एपिसोड रिलीज होने के बाद इस सीरीज से इन दो नए कैरेक्टर पोस्टर्स रिलीज हुए हैं और इसके साथ ही मार्वल स्टूडियोज की साइट से eternals मूवी की एचडी रिलीज डेट भी रिवील कर दी गई है। eternals मूवी को ट्वेल्थ ऑफ जनवरी के रोज डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर हिंदी, इंग्लिश, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ लैंग्वेज के साथ रिलीज किया जाएगा। एमसीयू की हाल ही में रिलीज हुई स्पाइडरमैन नो वे होम मूवी ने इंडिया में रिलीज होने के बाद बॉक्स ऑफिस को पूरी तरह हिला कर रख दिया है, जिसने इंडिया में रिलीज होने के पहले ही दिन वुपिंग 32 करोड़ रुपीस की कमाई की, वो भी तब जब मोस्टली मेट्रोपॉलिटन सिटीज में सिनेमाज में सिर्फ 50% ऑडियंस की ही परमिशन मिली है। एंड इतना ज्यादा कमाने के बाद ये इंडिया में हाईएस्ट ओपनिंग वाली सेकंड मूवी बन चुकी है अवेंजर्स एंड गेम के बाद। बात करें DC की तो सबसे पहले तो अपकमिंग द बैटमैन मूवी से काफी सरप्राइजिंग अपडेट हाथ लगी है, जो कि है इस मूवी के दो ऑल्टरनेटिव कट्स होने की। नवीन दो कट्स के रिगार्डिंग बताया जा रहा है कि इनमें से एक स्टोरी लाइन के अकॉर्डिंग इस मूवी में हमें जोकर का कैरेक्टर भी देखने मिल सकता है, जिसका रोल इस मूवी में eternals मूवी वाले ये एक्टर कर रहे हैं। तो वहीं दूसरी स्टोरी लाइन के अकॉर्डिंग इस मूवी से जोकर के कैरेक्टर को कंप्लीटली रिमूव कर दिया जाएगा। अब आप कौन सी स्टोरी लाइन इस मूवी में देखना चाहते हैं हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। वहीं बात करें DC के सीडब्ल्यू शो द फ्लैश की, तो इस सीजन में भी DC और सीडब्ल्यू सभी शोज का एक क्रॉसओवर होने वाला है, जिसका टाइटल द फ्लैश आर्मेगेडन रखा गया है। एंड इसी क्रॉसओवर से रिलेटेड हाल ही में ये दो नए ऑफिशियल पोस्टर्स रिलीज हुए हैं। द फ्लैश के बाद DC और सीडब्ल्यू की एक और अपकमिंग सीरीज नाओमी का भी फर्स्ट ऑफिशियल पोस्टर अब रिलीज किया जा चुका है, जिसके अकॉर्डिंग इस सीरीज को नेक्स्ट ईयर इलेवन जनवरी से सीडब्ल्यू प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया जाएगा। इसके साथ DC की एक और upcoming series Peacemaker show से भी बहुत सारे न्यू कैरेक्टर पोस्टर्स रिलीज हुए हैं, जिन्हें आप एक एक कर स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस शो की रिलीज डेट तेरह जनवरी की रखी गई है, बट अनलकीली इस शो के फिलहाल के लिए इंडिया में रिलीज नहीं किया जा रहा है, क्योंकि अभी तक एचबीओ मैक्स इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ। एंड इस सीरीज को सिर्फ और सिर्फ एचबीओ मैक्स पर ही रिलीज किया जाएगा। एंड एट लास्ट DC की एक और अपकमिंग मूवी ब्लू बीटल, जो कि पहले सिर्फ एचबीओ मैक्स पर रिलीज होने वाली थी, उसकी रिलीज डेट भी स्टूडियो की साइड से शेयर कर दी गई है। इस मूवी को साल दो हज़ार में 18 अगस्त को रिलीज किया जाएगा। एंड अब ये मूवी एचबीओ मैक्स पर ना रिलीज होकर सिर्फ और सिर्फ थिएटर्स में ही रिलीज की जाएगी। DC की पेरेंट कंपनी वार्नर ब्रदर्स के एक और most successful universe Wizarding World के अंडर रिलीज होने वाली अपकमिंग फैंटास्टिक बीस्ट थ्री यानी कि the secrets of Dumbledore movie का फर्स्ट ऑफिशियल हिंदी ट्रेलर भी अब रिलीज हो चुका है, जिसके मुताबिक ये मूवी फिफ्टीन ऑफ अप्रैल को इंडिया के सभी थिएटर्स में रिलीज की जाएगी। अब विजार्डिंग वर्ल्ड की बात हुई है तो इस यूनिवर्स की ओरिजिनल मूवीज हैरी पॉटर के अपकमिंग रियूनियन को भी अब एक रिलीज डेट मिल चुकी है, जिसे फर्स्ट ऑफ जनवरी को न्यू ईयर्स डे के दिन एचबीओ मैक्स पर स्ट्रीम किया जाएगा। वार्नर ब्रदर्स के popular show raised by wolves के सीजन टू से भी ये फर्स्ट ऑफिशियल पोस्टर रिलीज हुआ है, जिसकी रिलीज डेट फिलहाल के लिए थर्ड ऑफ फेब की रखी गई है। एंड इस बार ये शो एचबीओ मैक्स पर स्ट्रीम किया जाएगा। इसके साथ वार्नर ब्रदर्स की एक और अपकमिंग मूवी जो कि Korean zombie movie Train to Busan का एक इंग्लिश रीमेक होने वाली है, उसे भी एक रिलीज डेट मिल चुकी है। इस मूवी को भी, जिसका title the last train to New York रखा गया है, साल 2023 में ही 21 अप्रैल के दिन सिर्फ और सिर्फ थिएटर्स में रिलीज किया जाएगा। वार्नर ब्रदर्स के बाद डिज्नी स्टूडियोज पर आए तो डिज्नी की recently release animated movie Encanto का एक new Hindi teaser trailer release किया गया है, जिसके मुताबिक ये मूवी आपको ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देखने मिलने वाली है। इस मूवी के साथ डिज्नी की अपकमिंग Avatar 2 मूवी से भी बहुत सारे new behind the scenes leak हुए हैं, जिनमें से कुछ को आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस मूवी की प्रोडक्शन पूरी तरह कंप्लीट हो चुकी है एंड इसे अगले साल 16 दिसंबर की रिलीज डेट दी गई है। Netflix स्टूडियोज की साइड से भी इस वीक काफी सारी अपडेट्स निकल कर आई हैं, जिनमें से कुछ तो बहुत ही ज्यादा सरप्राइजिंग है। सबसे पहले तो Netflix ने इंडिया के लिए अपना एक न्यू प्लान लॉन्च किया है, जिसके अकॉर्डिंग आप सिर्फ वन नाइनटी नाइन रुपीज पे करके वन मंथ तक Netflix का मजा ले सकते हैं, वो भी अपने किसी भी डिवाइस में। अब आपको इस प्लान को सिर्फ अपने मोबाइल पर यूज नहीं करना पड़ेगा और जो पहले वाला वन नाइनटी नाइन का Netflix सब्सक्रिप्शन था उसे अब कुल वन फोर्टी नाइन रुपीज का कर दिया गया है, जिसके थ्रू आप सिर्फ अपने मोबाइल फोन पर ही Netflix प्ले कर सकते हैं। Netflix पर हाल ही में रिलीज हुई live action Cowboy Bebop series को अपने पहले ही सीजन के बाद कैंसिल कर दिया गया है। जॉनी टेस्ट एनिमेटेड शो के सीजन टू का न्यू ट्रेलर रिलीज हुआ है, जो कि सेवन जनवरी से Netflix पर स्ट्रीम किया जाएगा। मदर नाम की एक science fiction horror thriller movie का ट्रेलर भी अब हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है, जिसे भी सेम डे ही Netflix पर रिलीज किया जाना है। इसके बाद Netflix की upcoming Korean series Silent Sea का भी हिंदी ट्रेलर अब फाइनली रिलीज किया जा चुका है, जिसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। कोबरा काई के सीजन फोर का हिंदी ट्रेलर भी अब यूट्यूब पर रिलीज हो चुका है, जिसे इसी साल थर्टी फर्स्ट दिसंबर से Netflix पर स्ट्रीम किया जाएगा। एंड इसके रिगार्डिंग ये तीन नए कैरेक्टर पोस्टर्स भी रिलीज हुए हैं। Netflix और रूसो ब्रदर्स की सक्सेसफुल मूवी एक्सट्रैक्शन के सीक्वल से भी क्रिस हेम्सवर्थ का ये फर्स्ट लुक रिलीज किया गया है। हालांकि अभी काफी अर्ली प्रोडक्शन में है, इसलिए इसे रिलीज होने में काफी लंबा टाइम लगने वाला है। Netflix और रूसो ब्रदर्स की एक और upcoming action thriller movie the Gray Man भी नेक्स्ट ईयर समर में रिलीज की जाएगी, जिसमें आपको साउथ इंडस्ट्री से धनुष भी one of the lead roles में नजर आएंगे। फुटबॉल फैंस के लिए भी Netflix ने नेमार जूनियर पर बेस्ड एक डॉक्यूमेंट्री की अनाउंसमेंट की है, जिसके रिगार्डिंग ये एक न्यू पोस्टर रिलीज हुआ है, जिसे नेक्स्ट ईयर ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को रिलीज किया जाएगा। एंड एट लास्ट Netflix के आफ्टर लाइफ सीरीज के सीजन थ्री की रिलीज डेट भी अब डिक्लेयर हो चुकी है, जिसे भी नेक्स्ट ईयर फोर्टीन जनवरी को रिलीज किया जाएगा। एंड इससे रिलेटेड भी एक ऑफिशियल पोस्टर शेयर किया गया है।
बात करें अमेजन प्राइम की तो होटल ट्रांसिल्वेनिया 4 अब थिएटर्स में ना रिलीज होकर 14 जनवरी को सीधे अमेजन प्राइम पर हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में रिलीज होगी एंड इसका एक हिंदी ट्रेलर भी इसी वीक रिलीज किया गया है। हुलू की popular series How I Met Your Mother के बाद How I Met Your Father नाम की एक सीरीज हुलू प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली है, जिसका ये फर्स्ट ऑफिशियल पोस्टर रिलीज किया गया है। Sonic 2 मूवी का भी एक ब्रांड न्यू ट्रेलर और पोस्टर रिलीज हुआ है, नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इस मूवी को एट्थ ऑफ अप्रैल को रिलीज किया जा रहा है। अटैक ऑन टाइटन्स के फाइनल सीजन के पार्ट टू का भी फर्स्ट टीजर अब यूट्यूब पर रिलीज किया जा चुका है, जो कि हमें देखने मिलेगा नाइन्थ ऑफ जनवरी को। प्लेस्टेशन की पॉपुलर गेम सीरीज हेलो पर बेस्ड लाइव एक्शन सीरीज का भी फर्स्ट ऑफिशियल पोस्टर अब रिलीज हो चुका है। साथ ही इससे ये कुछ Images भी लीक हुए हैं जिन्हें आप एक एक कर स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके साथ अनचार्टेड का भी ये फर्स्ट ऑफिशियल पोस्टर, स्क्रीम का ये brand new poster, DreamWorks वालों की upcoming animated movie the Bad Guys का ये ब्रांड न्यू पोस्टर और एक न्यू ट्रेलर, साथ ही सोनी स्टूडियोज की upcoming action movie Bullet Train से भी काफी सारी Images शेयर की गई हैं।
I know we grew up a little too fast. I miss the days that we chill and relax.
हाल ही में हुए एक इंटरव्यू के दौरान किंग्समैन और एक्समैन जैसी मूवी के डायरेक्टर मैथ्यू वॉयर ने बताया है कि उनकी पॉपुलर फिल्म सीरीज किकास को फिर से रिबूट करके बनाया जाएगा। इससे रिलेटेड वैसे अभी कोई कंफर्म न्यूज़ तो नहीं मिली, बट अगर मूवी के डायरेक्टर ऐसा बोलते हैं तो फिर ये मोस्ट प्रोबेबली सच ही होगा। चैनिंग टेटम की upcoming comedy treasure hunt movie the Lost City का भी फर्स्ट ऑफिशियल ट्रेलर अब रिलीज हो चुका है, जो कि अगले साल ट्वेंटी फिफ्थ मार्च को थिएटर्स में रिलीज की जानी है। And at last Ethan Hawke की upcoming horror thriller movie the Black Phone की रिलीज डेट में थोड़ी बहुत चेंजेस आ चुकी हैं। यह मूवी अब पूरे दो महीने डिले होकर नाउ ट्वेंटी फोर जून को रिलीज की जाएगी। एंड बस इन्हीं सारी अपडेट्स और र्यूमर्स के साथ हमारी इस वीक की सभी अपडेट्स का सेशन खत्म होता है। तो चलिए दोस्तों, ये थी हमारी इस वीक की सभी मेजर न्यूज़ अपडेट्स और छोटे बड़े सभी र्यूमर्स। आपको हमारी इस वीडियो में देखकर कुछ भी अच्छा लगा हो या मजा आया हो तो लाइक कर देना इस वीडियो को एंड इन अपडेट्स को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। बाकी किस न्यूज़ या फिर किस अपकमिंग मूवी और सीरीज को लेकर आप सबसे ज्यादा एक्साइटेड हैं हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर नए आए हो या अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और इसी तरह हॉलीवुड से पूरी तरह अपडेटेड रहना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके साइड में दिए गए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप हमारी नेक्स्ट अपडेट वीडियो ना मिस कर पाएं। बाकी मिलते हैं जल्दी एक और न्यू वीडियो में कुछ और एक्साइटिंग न्यूज और न्यू मूवीज के साथ। Till then take care, over and out.